Welcome back again. So last video में मैंने आपको ओवरव्यू दिया था Google Map API console का। इस वीडियो में हम project को सेटअप करेंगे एंड जो हमने project क्रिएट किया था अपनी Google Map API console को, उसको हम एंड्रॉयड और आईओएस के लिए किस तरह से सेटअप करेंगे वो मैं आपको करना सिखाऊंगा। इस वीडियो को आपने स्किप नहीं करना बिकॉज इस वीडियो में अगर आप project नहीं सेटअप कर पाए, आपने कोई एपीआई की, की गलत जगह पर यूज़ कर ली तो आपका project रन नहीं होगा। अगर रन हो भी गया तो आपका Google Map इंटीग्रेट नहीं होगा सही तरीके से, ठीक है। सो आपने मुझे फॉलो करना है। इसके अलावा अगर अभी तक आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब कर लें। आप मुझे linkedin के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा तमाम लिंक Social Media के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी गई हैं। आप इसके अलावा मेरी Facebook कम्युनिटी भी ज्वाइन कर सकते हैं जहां पर मैं आपके साथ टिप्स शेयर करता हूं। सो आइए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सो मैंने ऑलरेडी project आप देख सकते हैं क्रिएट कर लिया है, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। अब आपने करना कुछ भी नहीं है। Let's go to our Google Map, okay, and just type here Flutter Google, okay, Google Map. यहाँ पर जब आप टाइप करेंगे तो आपके पास ये देखें pub डॉट डेव ओपन हो गया है एंड यहाँ पर आपके पास दो डिपेंडेंसीज आ रही हैं। First is Google Map which is created by flutter dot dev, okay, and second आपके पास है Flutter Google Map which is created by this march dev dot T K, okay. Make sure कि आप ये flutter dot dev वाली डिपेंडेंसी यूज करें, ठीक है। ये इसकी तमाम डॉक्यूमेंटेशन है जो आप रीड कर सकते हैं, मुझे ऑलरेडी इसके बारे में आइडिया है। सो मैं इसको स्किप करता हूं एंड मैं इंस्टॉलेशन पर आता हूं। और ये जो आपने Google Map Flutter है इसको कॉपी करके आपने यहाँ पर आ जाना है। ये आपका जो रूट project है जो आपने क्रिएट किया है एंड यहाँ इस pubspec dot yaml file के अंदर, okay, then what you need to do, आपने इसको यहाँ से कॉपी करके पेस्ट कर देना है। Then hit this pub get, okay. जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका ये पैकेज आपके इस project में ऐड हो जाएगा, ओके, एंड यहाँ पर आपके पास एग्जिट कोड आ जाएगा zero, okay, works fine. Now what we need to do, यहाँ पर अभी वेट करें, एग्जिट कोड आ जाएगा जीरो। अब ये इसके अंदर हम कौन-कौन से फीचर्स यूज कर सकते हैं वो मैं आपको फिलहाल नहीं बताऊंगा, ठीक है। अभी जो हमने बेसिक फंक्शनैलिटीज ऐड करनी है वो है मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। यहाँ पर आपके पास यहाँ अगेन आ जाए एंड यहाँ पर लिखें Google Map API console, okay. और आपने जो project क्रिएट किया होगा मेक श्योर आप अपने जीमेल अकाउंट के साथ लॉगिन हो जाएं। एंड अगर आपको project क्रिएट नहीं करना आता तो आप लास्ट वीडियो ज़रूर देख लें, अगर वो नहीं देखेंगे तो आपको आइडिया नहीं होगा, ठीक है। सो लास्ट वीडियो में आप देख सकते हैं मैंने ये project क्रिएट किया था, ओके। अब आपके पास यहाँ पर ये है क्रेडेंशियल्स, ओके, एंड यहाँ पर आपके पास है आपकी एपीआई की।
इस एपीआई की के थ्रू एंड्रॉयड ऐप और आईओएस ऐप को Google Map आइडेंटिफाई करता है और वो आपको एक्सेस देता है कि आप इसको यूज कर सकें, ठीक है। सो मेक श्योर ये जो यहाँ पर क्रेडेंशियल्स में आपके पास ये रही एपीआई की, ये अब आपने यहाँ से कॉपी कर लेनी है। But before that let's go to our documentation. यहाँ पर आप देख सकते हैं Google map flutter dot dev and read me के ऊपर आ जाएं। ओके, सो ये इसकी कुछ डॉक्यूमेंटेशन है जो कि आप रीड कर सकते हैं, लेकिन सबसे पहले जो आपके पास रिस्ट्रिक्शन है कि आपका मिनिमम एसडीके वर्जन जो है वो 20 होना चाहिए, ठीक है। सो ये एंड्रॉयड के लिए। तो अब आपने क्या करना है, आपने आना है यहाँ पर एंड्रॉयड में और ये आपके पास है बिल्ड डॉट ग्रेडल। ओके, अब बिल्ड डॉट ग्रेडल के अंदर आप नीचे आ जाएं, यहाँ पर इसको मैं थोड़ा सा क्लोज कर देता हूँ इस साइड के ऊपर। ओके, ये है आपकी app, app level, not project level, ठीक है। अब आपने आना है ऐप लेवल के अंदर, app build dot Gradle. Okay, यहाँ पर आप आ जाएं तो आपके पास ये रहा minimum S D, S D K version. So आप इसको यहाँ से रिप्लेस कर दें किसके साथ, 20 के साथ। ओके, 2 डेज बैक यहाँ पर मिनिमम वर्जन 19 था। सो मेक श्योर कि आप लेटेस्ट को फॉलो करें, ठीक है, डॉक्यूमेंटेशन को। सो मैंने यहाँ पर 20 कर दिया। ओके, नेक्स्ट आप जाएं तो ये आपको कह रहा है कि ये मेटा टैग आप Google Map के लिए ऐड करें, ठीक है। सो इसको आप यहाँ से कॉपी करेंगे एंड यहाँ पर एंड्रॉयड ऐप सोर्स, सोर्स के अंदर ये मेन, मेन के अंदर ये एंड्रॉयड मैनिफेस्ट फाइल है। ओके, यहाँ पर आप देखें तो इस एक्टिविटी को क्लोज कर दें और ये जो आपका एप्लीकेशन लेवल का फोल्डर है आप इसको यहाँ से ऐड कर दें। एंड अब ये आपसे कह रहा है योर की हेयर। तो अब आपने करना क्या है, आपने अपने जो आपने Google Map API console के ऊपर project क्रिएट किया था उसकी ये एपीआई की आपने यहाँ से कॉपी करनी है एंड यहाँ पर आप इसको आ, प्लेस कर दें। मेक श्योर कि ये एपीआई की आप किसी के साथ शेयर ना करें, वरना कोई भी आपके इस project को यूज कर सकता है, ठीक है। अगर आप सेकंड चीज यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने इसके लिए ऑलरेडी जो रेस्ट ऑफ चीज़ें थी ये देख सकते हैं, हमने एंड्रॉयड मैप और आईओएस मैप दोनों इनेबल कर रखा है, तो ये हम यूज़ कर सकेंगे। अगर आपने नहीं कर रखा तो आप इसको इनेबल कर लीजिएगा, ठीक है। सो ये यहाँ पर हमने ऐड कर दी। अब एंड्रॉयड के लिए हमने तमाम सेटिंग्स यहाँ पर ऐड कर दी हैं, ठीक है। ये हमारा यहाँ से um, जो पोर्शन है वो कंप्लीट हो गया है। ओके, आप इसको स्किप कर सकते हैं। देन ये कह रहा है आईओएस के लिए, ठीक है। अब आईओएस के लिए यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन हैं। तो आपने क्या करना है, आपने यहाँ पर एंड्रॉयड को क्लोज करना है, आईओएस में आ जाए, रनर में आ जाए एंड यहाँ पर आप देखें आपके पास है Apple delegate, Apple delegate dot Swift. Okay, ये आपके पास ये फोल्डर होगा नए वर्जन में, जो कि नए वर्जन डार्ट के नए वर्जन के ऊपर जो project बन रहे हैं उसके पास आपके पास ये ऑप्शन होगा ऐप डेलीगेट डॉट स्विफ्ट। ओके, अब आपने करना क्या है, आपने यहाँ से इस, इसको कॉपी करना है। Okay, GMS services provided API की, एंड आपने क्या करना है, आपने इसको यहाँ पर पेस्ट कर देना है।
Okay, now what next, आपने यहाँ से जो आपकी एपीआई की थी ये Google Map API, इसको कॉपी करें एंड यहाँ पर आप इसको पेस्ट कर दें। ठीक है, ये अब आपकी आईओएस के लिए भी इंटीग्रेशन होगी। Let's go to documentation again and यहाँ पर देखें, फिर ये आपको कह रहा है कि अगर आपके पास, sorry, it is for app delegate dot M, so मैंने मिस्टेक कर दी है। यहाँ पर जो नए नए वर्जन के साथ जो आपकी ऐप बनेगी उसमें आपके पास ऐप डेलीगेट डॉट स्विफ्ट आएगा, एम प्रीवियस वर्जन में आता था। ठीक है, अगर आपके पास एम है तो आपने इस तरह से करना है, अगर आपके पास app delegate app delegate dot Swift है तो आपने इस तरह से करना है, ये जी एम एस। ओके, आप इसको यहाँ से कॉपी करें एंड यहाँ पर इसके साथ रिप्लेस कर दें। ओके, और आपकी जो एपीआई की है वो आप यहाँ से अगेन कॉपी कर लें। ओके, एंड यहाँ पर आप इसको पेस्ट कर दें। ओके, अब आपकी आईओएस के लिए भी ये ऐड हो चुकी है। ठीक है, एक चीज़ हम यहाँ पर भूल गए हैं और वो है ये डिपेंडेंसी ऐड करना, this one, this Google map. Okay, अगर ये आप नहीं ऐड करेंगे तो आपका project रन नहीं होगा। इसलिए मैं आपको कह रहा था कि इस वीडियो को फुल देखिएगा वरना आप नहीं क्रिएट कर पाएंगे। ठीक है, अब आपका project जो है वो ऑलमोस्ट सेटअप हो गया है एंड यहाँ पर ये रेस्ट ऑफ डॉक्यूमेंटेशन है, ये हम नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लोर करेंगे। बट उससे पहले मैं चाहता हूँ कि जो स्टेप मैं परफॉर्म कर रहा हूँ वो आप परफॉर्म कर लें आईओएस के लिए। ठीक है, ये आप देख रहे हैं Google Map. ओके, अब आपने क्या करना है, यहाँ टाइप करना है सी डी iOS, तो ये क्या करेगा, iOS folder के अंदर चले जाएगा। और यहाँ पर आपने क्या करना है, पोर्ट अपडेट। ओके, इसको हम क्यों अपडेट कर रहे हैं, क्योंकि ये pubspec dot yaml file के अंदर मैंने Google Map ऐड किया है, तो आप ये जो यहाँ पर ये पॉड फाइल है इसके अंदर ये चीज़ें नहीं ऐड हुई, तो जब मैं इसको अपडेट के ऊपर क्लिक कर एंटर करूँगा तो ये जो आपकी डिपेंडेंसी है ये iOS के लिए ऐड हो जाएगी। ठीक है, ये हम इख्तियातन करते हैं, अगर आप नहीं करेंगे तो मोस्ट प्रॉबेबली आपके पास एरर आ जाए कि दिस डज नॉट एग्जिस्ट या वट एवर। ठीक है, सो आपके पास एरर आ सकता है, सो मेक श्योर करें कि आपने ये कर दिया है। देन आप यहाँ पर C D okay double dot और इस फोल्डर से बाहर आ जाएं एंड देन आप अपना सिमुलेटर ऑन कर लें। ओके, एंड आप इसको रन कर लें। ठीक है, जब ये रन हो जाए तो इट मीन्स आपका project कंप्लीटली सेटअप हो चुका है। अगर ये रन नहीं होगा तो इट मीन्स आपके पास एरर आ रहे हैं। ठीक है, सो ये अब हम क्या करते हैं, यहाँ से अपना सिमुलेटर सेलेक्ट करते हैं जो कि ऑलरेडी आ चुका है। Okay, and let's hit the run button, या so let's wait and then हम इसको एंड्रॉयड के ऊपर मैं आपको रन करके दिखाऊंगा, क्योंकि रन ना हो, रन नहीं होगा तो इट मीन्स हमारा project सेटअप नहीं हुआ, और हमारा project सेटअप नहीं हुआ तो फिर हमें एरर आ सकते हैं जो कि मैं नहीं चाहता कि आपके पास आए। So let's wait. Okay, so यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये project रन हो चुका है। ठीक है, इसमें Google Map नहीं है, वो नेक्स्ट वीडियो से हम ऐड करना सीखेंगे। अब मैं आपको इसको इसको रन करके दिखाता हूँ एंड्रॉयड के लिए, ताकि तमाम जो हमारे पास अवेलेबल जो पॉसिबल वेज हो सकते हैं जहाँ पर आपको एरर आ सकता है वो रिमूव हो जाएं, ठीक है। ओके, सो हमारा project जो है वो रन हो चुका है एंड्रॉयड के लिए भी, और यहाँ पर आप देख सकते हैं इंस्टॉल हो रहा है, ठीक है। So it takes a bit time जब आप उसको फर्स्ट टाइम रन करते हैं, बट यू विल सी के जो हमारा project है वो आईओएस और एंड्रॉयड दोनों के लिए रन हो चुका है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं। अब इसके ऊपर मैं टैप करता हूँ तो you see the changes here. Okay, so that's it from this video. अगर आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बिकॉज मैं आपके लिए बहुत क्वालिटी कंटेंट बना रहा हूँ। आई डू एडमिट कि मेरी वीडियोस की लेंथ थोड़ी सी ज़्यादा होती है, बिकॉज मैं चाहता हूँ कि आपको डिटेल कॉन्सेप्ट्स की अंडरस्टैंडिंग दूँ। अगर आप डिटेल कॉन्सेप्ट्स की अंडरस्टैंडिंग नहीं कर सके तो आपको फ्यूचर में प्रॉब्लम आते हैं, ठीक है। सो इसलिए मैं मेरी वीडियोस की लेंथ थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है। सो होपफुली आपकी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। इसके अलावा आप मुझे मेरी Facebook कम्युनिटी ज़रूर ज्वाइन करें, वहाँ पर मैं आप टिप्स डेली की बेसिस पर शेयर करता हूँ और आपके साथ चैट भी करता हूँ। इसके अलावा आप सोशल मीडिया के ऊपर मेरे साथ Connect हो सकते हैं। So thank you so much and I will see you in the next video.